नमस्कार, मैं रवीना, MNS news live में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं आज की सबसे बड़ी खबर। इसी प्रकार चौगान ग्राम के बौद्ध विहार क्षेत्र के ग्रामीणों का क्या है कहना विधायक विजय वडेट्टीवार के बारे में, आइए देखते हैं एक नजर।
हम लोग इस वक्त चौगान करके जो गांव है, यह ब्रह्मपुरी विधानसभा क्षेत्र का ही गांव है, उस जगह पहुंचे हैं। लगभग ये गांव का दूसरा आम्बेडकर चौक करके है, उस इलाके में हम लोग आए हैं। गांव काफ़ी बड़ा होने की वजह से हमने गांव के अंदर का जो चौक है उसमें भी हमने जनता से पूछने का प्रयास किया है कि यहाँ के जो स्थानीय विधायक है विजय वडेट्टीवार, वो अपने विधानसभा क्षेत्र के विकास में कितने खरे उतर पाए हैं और क्या क्या यहाँ रोजगार वगैरह के साधन, पीने के पानी की व्यवस्था है वगैरह, ये क्या हुआ है विकास के तौर पर, वो जानने का हम प्रयास करेंगे। अभी मेरे साथ कुछ गाँव वाले जुड़े हुए हैं। आ, बताइए क्या नाम है आपका?
आशीष फुलकांबड़े।
आ, कामड़े जी, मुझे एक बात बताइए, आपके गाँव में रोजगार का क्या साधन है?
रोजगार का कुछ साधन ही नहीं है, ब्रह्मपुरी जाना।
रोजगार हमी वगैरह कुछ चली आपके गांव में?
नहीं।
इस साल कुछ भी नहीं चली है।
नहीं नहीं, इस साल
किसानी के अलावा आपके गांव में कुछ दूसरा रोजगार का साधन नहीं है।
कुछ नहीं।
अच्छा, मुझे एक बात बताइए, इस गांव के जो यहाँ के जो विधायक हैं वो आपके गांव में कितनी दफ़ा आ चुके हैं?
वो निवडणूक के टाइम एक बार आ चुके हैं।
अच्छा,
पिछली बार, अभी उस वक्त से अभी तक नहीं आए वो।
अभी निवडणूक अभी जैसा चुनाव आ रहे तो फिर आएंगे वो अभी।
हम्म हम्म।
अच्छा, मुझे बताइए कि आप उन्हें सफल विधायक समझते कि असफल विधायक समझते हैं, सक्रिय कि निष्क्रिय समझते उनको?
वो दोनों भी है ना, सक्रिय भी है और निष्क्रिय भी है।
तो निष्क्रिय कैसे वो बताइए।
निष्क्रिय ये है कि वो उस टाइम नहीं आते जब बेरोजगारी बढ़ती जा रही है अभी, और जो युवक वर्ग है और वो जो किसानों की जो मदद है वो नहीं मिल रही है किसानों को।
अच्छा, हाँ, जैसा अभी आपके गांव में किसानों के जो फसल बर्बाद हुई बाढ़ वगैरह से, उसका अभी तक के मुआयना भी होने का है शायद सरकारी यंत्रणा की ओर से, ऐसा हमने को सुनने को मिला था यहाँ।
हाँ हाँ। हाँ। हम्म हम्म।
आ, क्या नाम है आपका?
सूरज शिवनकर।
शिवनकर जी, बताइए आपके गांव में आ, रोजगार के क्या साधन है?
रोजगार का तो कुछ साधन नहीं है, क्योंकि रोजगार ही नहीं है यहाँ पे तो।
रोजगार ही नहीं है, किसानी से ही सारा काम चल जाता है यहाँ का।
नहीं नहीं, किसानी से।
अच्छा बताइए, अस्पताल वगैरह कैसा है आपके गांव में?
अस्पताल बहुत अच्छा है, सरकारी अस्पताल अस्पताल है चौगान में, यहाँ से तीन किलोमीटर अस्पताल है।
हाँ, अच्छा अच्छा, जाने आने सुविधा है सब?
हाँ, सब सुविधा है,
अच्छा, स्कूल वगैरह की क्या सुविधा है यहाँ?
स्कूल की भी सुविधा है।
स्कूल काफ़ी अच्छी है आपके गांव की।
हाँ,
अच्छा बताइए, आपके गांव में पीने के पानी की व्यवस्था है, लेकिन फिल्टर वगैरह लगा है उसमें?
बहुत है। नहीं नहीं, फिल्टर नहीं, पर पानी बहुत अच्छा है।
यानी बगैर पानी अच्छा आता है आपके गांव में।
हाँ।
तो लगभग बताइए, आपके गांव में आ, जो आ, क्या बोलते हैं, रोजगार के संबंधित जो स्किल डेवलपमेंट होता है, युवाओं को रोजगार की जानकारियाँ देना या कुछ ऐसे आयोजन किया जाते हैं जहाँ रोजगार मेलावा वगैरह जो बोला जाता है ना, तो ऐसा यहाँ के कोई विधायक ने किया है आपके लिए?
कुछ नहीं, कुछ नहीं किया। ये आमदार भी ने किया, कुछ नहीं, नहीं
कुछ नहीं किया, यानी रोजगार के मामले में वो निष्क्रिय विधायक है।
निष्क्रिय निष्क्रिय।
निष्क्रिय विधायक। आ, क्या नाम है आपका?
विलास शिवणकर।
शिवनकर जी, बताइए आपके गांव में क्या योजना है? जैसा कि प्रधानमंत्री आवास योजना वगैरह चली है आपके गांव में?
नहीं चली, नहीं चली,
यहाँ प्रधानमंत्री आवास योजना के कुछ, क्योंकि केंद्र की सरकार बोलती है, नरेंद्र मोदी जी ने कहा है कि दो हज़ार बाईस में संडास वगैरह भी कुछ नहीं है, यानी शौचालयों की भी व्यवस्था नहीं हो पाई है आपके गांव में।
नहीं नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं, नहीं कुछ नहीं, कुछ नहीं, संडास भी कुछ नहीं है, कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ कुछ नहीं, कुछ कुछ नहीं, कुछ नहीं,
तो विकास के मामले में आपका गांव पीछे है।
पीछे
तो विधायक सक्रिय लगे कि निष्क्रिय लगे विकास के मामले में?
ना, इधर तो निष्क्रिय है ना, इधर काम नहीं हो तो निष्क्रिय है ना।
निष्क्रिय है आपके इसमें, यानी जहाँ काम हुआ है वहाँ सक्रिय रहेंगे, यहाँ जहाँ काम ही नहीं हुआ निष्क्रिय रहेंगे।
हाँ, और वहाँ सक्रिय है। हाँ हाँ।
आ, क्या नाम है आपका?
राकेश लिंगायत, राकेश नानाजी लिंगायत।
अच्छा लिंगायत जी, मुझे बताइए आपके गांव में रोजगार की क्या व्यवस्था है?
कुछ भी नहीं है।
कुछ भी नहीं है। अच्छा, आप
नहीं, अभी तो फिलहाल हम अपना शिक्षण बेरोजगार, शिक्षण होकर भी बेरोजगार है हम।
बेरोजगार हैं? अच्छा, बेरोजगार हैं।
हाँ,
अच्छा, आपके गांव का विकास लगता है आपको हुआ है?
नहीं नहीं, दूर दूर बिल्कुल
विकास से दूर है आपका गांव। तो यहाँ के कभी आपने विधायक से इस संदर्भ में कुछ गांव वालों ने चर्चा की कि भाई रोजगार वगैरह कुछ मुहैया कराया जाए ऐसा?
नहीं, ऐसी चर्चा नहीं हुई तो
तो वो कितनी दफ़ा आपके गांव में है?
एक भी बार नहीं।
एक भी बार नहीं देखा आपने?
नहीं नहीं, चुनाव के समय आते।
चुनाव के समय तो आए होंगे पहले। अच्छा, अभी भी चुनाव के समय ही आएंगे।
हाँ बस।
लगभग गांव के लोगों का कहना यह है कि यहाँ जो विकास है वो बहुत धीमी गति से और सुस्त गति से है। रोजगार के सबसे बड़ी यहाँ इस गांव वालों की समस्या है। मेरे साथ जुड़े हुए, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है कमलेश मेश्राम।
मेश्राम जी, बताइए आपके गांव में रोजगार के क्या साधन है?
रोजगार जीरो बटे सन्नाटा है। यहाँ पे अगर रोजगार प्रोवाइड करने वाला कोई बंदा ही नहीं है। यहाँ तक कि यहाँ की ग्राम पंचायत जो रोजगार रकमी के नाम पे लोगों से टैक्स वसूल करती है, लेकिन लोगों को रोजगार नहीं दे पाती, बिल्कुल नहीं दे पाई है।
अच्छा, रोजगार नहीं दी पाई है अभी तक के रोजगार
आज तक के कभी भी सौ दिन का रोजगार किसी भी आदमी को नहीं मिला इस गाँव के अंदर, किसी को नहीं मिला है।
इस गांव में किसी को नहीं मिला। अच्छा, शिक्षा कैसी है आपके गांव की शिक्षा सेवा?
शिक्षा के बारे में अगर आप बोलेंगे तो भैया स्कूल के अंदर में अगर जाओ तो टीचर लोग खड़ा करके चेयर पे बैठे रहते हैं, बच्चे लोग स्कूल में आके बैठे रहते हैं।
अच्छा
पढ़ाने वाला कौन? तो बाहर से रोजी से आने वाला आदमी।
अच्छा, यानी यहाँ उन्होंने अपने जो एजुकेशन भी जीरो है।
एजुकेशन भी जीरो है। जी हाँ,
अच्छा, आपके गांव में पानी की व्यवस्था है लेकिन फिल्टर वगैरह कुछ नहीं है, क्या कारण है?
जी हाँ, देखिए अभी आपको बताता हूँ मैं आपको, आज से दो साल पहले जब यहाँ पे जल स्वराज मतलब यहाँ पे राजस्व अभियान लगा था, उस टाइम वीडियो सामने से वीडियो साहब से बात हो गई थी कि यहाँ पे फिल्टराइज वाटर सप्लाई होना चाहिए, यहाँ तक कि यहाँ के वाटर का डिक्लोरिफिकेशन और डिफ्लोराइडेशन ये होना चाहिए।
हाँ, अच्छा, हम्म,
तब यहाँ के जो ग्राम पंचायत के जो अधिकारी है उन लोगों को बुला के पूछा गया तो इन्होंने पूछा कि सिर्फ क्लोरिनेशन हुआ है, सिर्फ ब्लीचिंग कर रहे उसे, उसका डिफ्लोराइज नहीं कर रहे।
अच्छा अच्छा,
इसका डिफ्लोराइज नहीं होने के कारण लोगों में काफ़ी हद तक acidity, bone paining, joint paining का प्रॉब्लम काफ़ी हद तक बढ़ चुका है।
यानी अंदरूनी बीमारियों ने यहाँ के लोगों को घेर के रखा हुआ है पानी की वजह से।
जी हाँ, बिल्कुल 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 बिल्कुल, जी हाँ।
अच्छा, मुझे एक बात बताइए, आपके गांव में जो शिक्षा के जो मेड़ावे वगैरह होते हैं, यानी शिक्षा जैसा सुशिक्षित बेरोजगार जो रहते हैं उनको मार्गदर्शन के लिए शिविर वगैरह लगाए जाते हैं।
जी हाँ, इस तरीके से कोई भी मासी भी यहाँ पे नहीं लगा हुआ है। सिर्फ यहाँ पे गाँव में सिर्फ एक काम कर दिया है कि जो कुछ बच्चे पढ़े लिखे हैं उनके लिए मतलब अभ्यासिका यानी जिनका स्टडी सेंटर का सेंटर ओपन कर दिया, जहाँ पे इनको बिजली भी प्रोवाइड नहीं होती, इनको बिजली का बिल खुद भरना पड़ता है।
अच्छा
वहाँ पे बच्चों के लिए किताबें अवेलेबल नहीं है, तो बच्चे कहाँ से पढ़ाई करेंगे बस अभ्यासिका में जाके।
अच्छा, यानी अभ्यासिका का केंद्र जरूर खुला है, लेकिन वो भी असुविधा के अभाव में वहाँ भी असुविधाओं का आलम बना हुआ है।
बिल्कुल बिल्कुल।
लगभग इस गांव में और सबसे यानी आपको क्या लगता है कि क्या समस्या इस गांव में सबसे बड़ी जो समस्या?
इस गांव में सबसे बड़ी समस्या एक है कि इस गांव में पहले तो एम्प्लॉयज़ होना चाहिए, रोज़गार मिला हुआ है, रोज़गार होना चाहिए सब लोगों को।
अच्छा, हम्म,
उसके बाद जो रोज़गार हमें लगती है, चाहे वो फॉरेस्ट की हो, एग्री की हो या बी एंड सी की हो या पी डब्ल्यू की हो, किसी भी चारों डिपार्टमेंट किसी के भी रोज़गार में हो, लेकिन यहाँ के लोगों को कम से कम सालाना सौ दिन का रोज़गार मिलना चाहिए, कम से कम दो सौ चार रुपये रोजी मिलना चाहिए। अगर यहाँ के लोग अगर बोलते कि हम लोगों को बटाई ठेके में काम मिला हुआ है या आंख पे लेके काम करो, ये लोगों को रोजी नहीं मिल पाती, तो वो रोज बिल्कुल नहीं सर, सौ रुपये रोजी निकलती, क्या लोग काम करेंगे, क्या खाएंगे और क्या निचोड़ेंगे।
रोजी नहीं मिल पाती। अच्छा अच्छा, यानी लगभग यहाँ के लोगों की जो आमदनी है वो जीरो है।
बिल्कुल।
जैसा कि अभी हमें इन्होंने बताया कि यहाँ का जो डेवलपमेंट है बहुत सुस्त गति से चल रहा है। यहाँ जो भी चीज़ें शुरू की गई है वो चीज़ें पूरी तरह से एक्टिवेट नहीं है, जिसके चलते यहाँ के लोगों को यानी यहाँ के जो युवा पढ़े लिखे जो लोग हैं उनको भी काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। मैं कैमरामैन नीलेश पशीने के साथ निशांत भाई।
ऐसा ही आलम चौगान ग्राम के टोली पर भी देखने को मिला है। फिलहाल वक्त हो चुका है ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिए ब्रह्मपुरी विधानसभा क्षेत्र के चौगान टोले के ग्राम के लोगों का क्या है कहना। आप हमारे channel को ऐप पर भी देख सकते हैं। प्ले स्टोर में जाकर एम एन एस हिंदी लिखिए और ऐप download करें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और उस पर भी खबरें देख सकते हैं। Link Twitter, Hike and Instagram में भी आप हमारी खबरें देख सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे channel को यूट्यूब पर भी देख सकते हो। यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए धन्यवाद।
कृपया ध्यान दीजिए, आने वाली ताजगी एक्सप्रेस देरी से आएगी।
कोलगेट मैक्स फ्रेश में है अनोखे कूलिंग क्रिस्टल्स जो करे ताजगी का धमाका।
एक ताजगी सी चली है हवाओं में, कुछ बदला बदला सा है फिजाओं में। ये दिन है मेरा, ये दिन है तेरा, हमारा है समा। है मेरी ये ज़मीं, है तेरा आसमां, हमारा है जहां। एक ताजगी सी चली है हवाओं में, कुछ बदला बदला सा है फिजाओं में।
Colgate Max Fresh, ताजगी का धमाका।